भारत के परियावरन रक्षा के इत्यास में 26 मार्च का एक खास मुकाम है। इस दिन पेडों को बचाने के लिए महिलाए उनसे चिपक कर खड़ी हो गई थी। और ठेकेदार के आदमियों को ललकारा था कि पेडों से पहले उन लोगों को काटें। ठेकेदार को पेडों को का एहम भूमी का गौरा देवी नाम की विरंगना ने दिखाई थी। आईए जामते हैं एहम भूमी का निवाने वाली गौरा देवी के बारे में चमौली जिले में जन्म। गौरा देवी का जन्म 1925 में चमौली जिला के लाता नाम के गाउं में हुआ था। उनके पिता का न साम इस्थाई आवासिये गाउं था ये लोग अपनी गुजर्बसर के लिए पशुपालन उनी कारवा और खेती बाड़ी किया करते थे पहले चिपको आंदोलन को जाने 26 मार्च 1924 को पेडों की कटाई रोखने के लिए चिपको आंदोलन शुरू हुआ उस साल जब उत्रखंड की रेणी गाउं के जंगल के में लगबग धाई हजार पेडों को काटने की निलामी हुई तो गौरा देवी ने अन्य महिलाओं के साथ इस निलामी का विरुथ किया इसके अब आपजूर सरकार और ठेकेदार अपने फैसले पर अडे रहे जब ठेकेदार के आदमी पेड काटने पहुचे तो गौरा देवी और उनके 21 सातियों ने उन लोगों को समझाने की कोशिश की जब उन्होंने पेड काटने की जिद की तो महिलाओं ने पेडों से चिपक कर उने ललकारा कि पहले हमें काटो फिर इन पेडों को भी काट लेना आखिर में ठेकेदार को जाना पड़ा बाद में इस्ताई वन विवाग के अधिकाईयों के सामने इन महिलाओं ने अपनी बात रखी इसका पईडाम सुकद रहा और रेणी गाओ का जंगल नहीं काटा गया इस तरह यहीं से चिपको आंदोलन की शुरात हुई पेडो को काटने की योजना परसासन ने सड़क निर्मान के दोरान हुए नुकसान का मुआपजा देने की तिथी 26 मार्च तै की गई जिसे लेने के लिए सभी को चमॉली आना था इस बीच वन विवाक ने सुनी योजित चाल के तहट जंगल काटने के लिए ठेकेदार को निर्दिश दिया था ठेकेदार के आदमी जब रहनी पहुँचे इसी योजना पर अमल करते हुए ठेकेदार के आदमी रहनी के देवदार के जंगलों को काटने के लिए चल पड़े इस गतिविदी को एक लड़की ने देखा और उसने तुरंट इसके बारे में गौरा देवी को बताया गाउ में मौजूद 21 महिलाओं और कुछ बच्चों को लेकर वह जंगल की ओर चल पड़ी इन में बती देवी, महा देवी, नत्यी देवी, लीला मती, उमा देवी, बाली देवी शामिल थी जंगल को बताया मायका, उन्होंने पेड काटने आए मजदूरों से कहा, भाई ओ, यह जंगल हमारा मायका है, इसे हमें जड़ी बूटी, फल सबजी और लकड़ी मिलती है, जंगल काटोगे तो बाड़ आएगी, हमारे घर बह जाएंगे, आप लोग खाना खालो, और फिर हमारे साथ चलो, ठेकेदार और वन विभाग के आदमी उन्हें धराने धंकाने लगे, उन्हें कारे में बाधा डालने में गरफतार करने की भी धंकी दी, लेकिन महिलाएं नहीं डरी, ठेकेदार ने बंदूर निकाल कर जब धंकाना चाहा, तो गौरा देवी ने सामने आक गरस्ते हुए कहा, मारो गोली और काटलो हमार माय का, इस पर मजदूर सहम गए